हलो माई लवली लवली फ्रेंड्स लवली लवली फ्रेंड्स लवली लवली फ्यूर्स बेलिकम तो मैं चैनल देशिस एसी ट्यूबर आपका हार्दिक स्वागत है मेले हमारे इस चैनल पे जो मैं बुलाता हूँ अगर आपने इस वीडियो को सर्च करके आपने ये वीडियो देखना शुरू किया है या आप राइड करना चाहते है या आप राइड करते है और आपको रिक्वार्पेंट है एक ब्लुटूथ डिवाइस की जो आपके हेलमेट में फिट हो सके और उस करें अइस इस इंट नहीं सा इस उस इस एक पर स्विक्र मान और किले प्ल probabil संति just अधिव को अफिर को बीडियो इस धिशित कांट सिंट ऊनुरूप गोिडियो अंधि भीडियों सो आच का जो रिव्यू वीडियो है इस अब किवा seben ने के बने इस S3, यह बहुत ही फेमस एक Bluetooth डिवाइस है, जो लोग अपने हेलमेट पर यूज करते है, इसकी कॉस्ट होती है, आराउंड तीन से साड़े तीन हजार के बिच में, अगर आप Aliexpress वेब साइट से या उसके मुबाइल एप से ओडर करते हैं, अगर आप इंडिया में इसको प्रोड़क्त पर आपने बीटी एस टू के बारे में जरूर सुना होगा, आपने कुछ वीडियो भी शायद देखोंगे, बट यह बीटी एस ट्री एक नया वर्जन है, वही Bluetooth का, जो चलिए देखते हैं, यह जो मेरे हाद में यह जो पैकेट है, इस पैकेट मैंने इसको द पैकेट को खोल लेता हूँ, पैकेट खोलते ही मुझे जो दिखा, that is this box and this is the new model जिसके बारे में मैं बात कर रहा था, यह नया मॉडल है, बीटी एस टू के अपगरेड़ेड वर्जन बीटी एस थरी and मैंने इसको ओर्डर किया हुआ है, फ्रॉम आली एक्स्प्रेस का जो म description box में मिल जाएगा, आप देख लीजिए और लिंक पे क्लिक किजिए, मुझे उस लिंक से कोई पैसे नहीं मिलने वाले, यह आपके facility के लिए है, आप चाहे तो उसको order कर सकते है, so यह रहा, यह model इसके अंदर क्या-क्या आता है, चलिए इस box को मैं open करता हूँ, इस box में कि इसी भी तरीके का कोई seal pack नहीं है, ना कि BTS2 में आता था, so इसमें भी नहीं है, so जैसे कि BTS2 में आता था, जो मेरे पास दो BTS2 Bluetooth है, और वैसे ही इसमें एक user manual है, यह user manual एक upgraded user manual है, as per BTS3, फिर मैं जब खोलू, तो similarly, यह packet है, और इस packet में आया है, इसके stickers, इस, खुल के लिखते हैं, यह रहा इसका sticker and इसका mountain rig, जो mount कर सकते हैं, दूसरी जो चीज आई है, उसका aux cable, this is the aux cable, यह अब अगर music सुन रहे हैं, तो आपके mobile के साथ इसको connect करेंगे, तो आप सुन पाएंगे, यह रहा इसका clip, जो यह काफी better लग रहा है, BTS 2 से, यह इसका clip है, आप तैरेक्टिक इसको mount करके, इसको लगा सकते हैं, तो आपको इस sticker की कोई जरुवत नहीं पड़ेगी, मैं definitely इसको try करूँगा, अगर यह लगा सको, then this would be the better thing that I see, यह उसका screw mount, जो उसके अंदर जाके, आप screws को tight कर सकते हैं, यह रहा, the Bluetooth device, देखिए, यह कैसा दिख रहा है, I think, जो BTS 2 था, यह उससे जादा advance दिखता है, जादा sporty, इसका look है, मैं आपको BTS 2 भी दिखा दूँगा, but this is the new BTS 3, चलिए, यह तो हो गया, डिवाइस में क्या गया है, और बॉक्स में क्या गया है, ओ, by the way, मैंने इसका माइक तो आपको दिखाया है, ने, so, इसके साथ आता है, USB, Micro USB to USB केबल, and यह केबल स्पेसिविक है, यह माइकरो USB है, और यह केबल आपको यूज लगेगा, क्योंकि यह जो स्मार्टफोन से है, उस केबल से अलग होता है, and यह आपके डिवाइस के यह जो पॉइंट है, यह पॉ यह माइक जो आपके हलमेट में फिट होगी, and उसके दो यह जो आप सुनने के लिए इस्तमाल करेंगे, so, this is the thing in the box, इसके अलबा बोक्स में कुछ नहीं है, इधर चो पीछे आप एक हलमेट देख रहे है, this is a XOR हलमेट, मैं इस हलमेट को आपको दिखा देता हूं सबसे पहले, so, यह दिखिए, यह रहा हलमेट, and यह हलमेट है, एक XOR का हलमेट, जो की इसका जो स्क्रीन है, यह एक एंटी-फॉक स्क्रीन है, इसके अंदर भी अच्छे फीचर्स दिए गया है, हलमेट में, and इसके ब Setup का वीडियो मैं नहीं बना रहा हूँ, because बहुत लिंदी हो जाएगा, मैं करने वाला क्या हूँ, वो मैं आपको बता देता हूँ, यह माउंट, यह जो कुछ भी कुशनिंग, आप देख रहे हैं, इस हलमेट के अंदर, अगर आप दिख पा रहे हैं, यह सारी कुशनिंग यहां से लिखे, यहां तक मैं निकाल दूँगा, निकालने के बाद, यह जो माइक सिस्टेम है, इसका यह अंदर फिट हो जाएगा, इसका जो यह ब्लोटूथ सिस्टेम है, यह भी अंदर मैं फिट कर दूँगा, and that is way I will set up the helmet, तो मैं quickly इसको set up करता हूँ, and set up करने के बा So, हो गया, set up, it took around half an hour to 35 minutes, पूरा helmet को set up करने के लिए, and मैं आपको directly बता देता हूँ, यह helmet, so, just see, so, यह जो आप देख पा रहे हो, this is the Bluetooth, जो अभी set up हो चुका है, helmet पे, जो कुछ time पहले नहीं था, मैंने इसको set up करने के लिए, I use the sticker, मैंने इसको sticker के थूरू use किया है, जो एक चीज मुझे इस Bluetooth में अभी फिलाल set up करते वक्त अच्छी नहीं लगी, कि जो company ने, सिर्फ एक ही sticker दिया हुआ है, आपको set up करने के लिए, at least एक और sticker की जरुवत थी, अगर यह sticker खराब हो जाता है, या अभी जैसे मौन्सून का म जानी अगर घुज गया तो यह फ्रूटू निकल सकता है, उसके पाद इसको कैसे पेस्ट किया जाएगा, that is a very big issue, so एक इस्टिकर है, और दूसरा जो option था as a clip, इसको जो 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 हिल्मेट होते, जिसके यहां पर रबराइज होता है, आप इसके अंदर अगर वो दारो के, it will finally damage the cushion of the helmet as well as the rubberized part of the outside of the helmet, जिसके वज़े से अंदर पानी गुच सकता है, so company you need to think about this, आपको extra stickers प्रोवाइड करने जरूरी है, so यह एक फ्लाव मुझे लगा, by the way इसका cost and PTS2 का cost जो है, it is near about the same, कुछ दो तीन डॉलर का difference बढ़ता है, if you are buying from Aliexpress, इंडिया में कितना फर्ग पड़ेगा, I don't know, and आप helmet देखिए, how it looks, I think it is looking great, बहुत अच्छे से यह suit हो चुका है, यह पूरा setup, and अगर आप देखेंगे, यह एक तार जो आपको देख रही है, यह एक तार के अलावा, आपको कहीं पे, helmet के अंदर कोई भी ता okay, so, चलिया है, इसका फर्स टाइम, इसको स्टाट करते है, इसको स्टाट करने के लिए, यहां पर जो पावर बटन दिया गया है, यह जो सामने यह जो पावर बटन दिया गया है, I need to press this, and hold, यह blue light blink होना फूरू हो गया, this is a good thing, के यह blue light काफी bright है, as compared to the BTH2 helmet, BTH2 Bluetooth, यह blue light काफी powerful लग रही है, यह clearly दिख भी रही है, शायद आपको भी clear ने नजर आ रहा है, यहां यहां आप मैं ट्राइ करूंगा इसको एक पेर करने का, एक Bluetooth mobile phone से, मेरे चुब smartphone है उससे, and check करते हैं, कि इसका sound quality जो आ रहा है, मैं भी ट्राइ करूंगा, आपको सुनाने के लिए, इसका sound quality कैसा आ रहा है, so let's see, so अगर आप इसको clearly देख पा रहा है, यहां पर first test में, यह जो यहां को point है, it is clearly showing that it is BTS 3 has been connected, and this has been connected within 2-3 seconds, बहुत fast connection हुआ है, इस चीज का, and अभी मैं एक काम करता हूँ, मैं एक कोई music play करता हूँ, and जितना करीब हो सके, मैं mic के इसके लेके जाओंगा, ताकि आपको भी clear idea मिले, कि how it sounds, so अगर आप सुन पा रहे हैं, इसके अंदर एक new copyright music, जो YouTube channel है, मैंने उसमें से एक music play किया है, and I am, मैं एकदम nearby आप इसको लेके जा रहा हूँ, so आप सुन के देखिए, कैसा लगता है, बाद में मैं इसको पहन के भी देख रहा हूँ, कैसा लगेगा, music काफी clean और काफी loud नजर आ रही है, जो मैंने सुना, शायद आपको भी थोड़ा बहुत idea हो जाएगा, कैसा ये लग रहा है, अभी चलिए मैं इसको पहन के देखता हूँ, and I hope a blasting sound मुझे फीब होगा, okay, so music quality काफी अच्छी है, as compared to BTS 2, शायद थोड़ा बहुत, इसमें clarity मुझे जादा लगी, but it all depends कि आपका earpiece कैसा है, उस पे भी, but more or less, मुझे ये device, मुझे इसका sound quality, and जिस तरिके का ये looks है, काफी अच्छा लगा, मैं और एक वीडियो इस पे बना रहा हूँ, about pairing the BTS 2 and the BTS 3, जी हाँ, ये दोनों चीजे pair हो सकती है, मैंने ये confirm किया था, from the seller, and seller ने कहा, आप कर सकते हूँ, एक छोटा सा वीडियो बनाऊंगा, about the pairing, बाकी तो सब चीजे normal है, so thank you for watching this video, and I hope you have enjoyed this video, and अगर आप BTS 3 करिदने के बारे में सोच रहे हैं, तो आप लेंगे, या नहीं लेंगे, उसके बारे में एक आपका idea मिल चुगा होगा, Thank you so much friends for watching this video, and I will see you in my next video, till then do subscribe this channel, and do hit a like if you have actually liked this video, thank you, take care, I will see you in my next video, bye. झाल